दोस्तों, hathras कांड में 121 लोगों की मौत के बाद लगातार राजनीति भी शुरू हो गई थी। अखिलेश यादव हो लगातार सवाल उठा रहे थे कि जो व्यवस्था थी वो सही नहीं थी और उसके बावजूद ये भी सवाल उठ रहा था कि आखिर bholebaba का है वो अभी तक सामने क्यों नहीं आए। हालांकि अब डॉक्टर एपी सिंह के पास उनका केस आ चुका है और डॉक्टर एपी सिंह ने एक लेटर जारी करके एक बयान जारी किया है। डॉक्टर साहब से बातचीत करेंगे कि आखिर 121 जो मौत हुई है उनका जिम्मेदार कौन है, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल यही चल रहा है। डॉक्टर साहब, सबसे बड़ा सवाल तो पहले यही चल रहा है कि जो 121 मौतें हुई है जिम्मेदार कौन?
मैं बड़ी विनम्रता के साथ, बहुत नम्रता, बहुत दुखद शब्द नहीं है मेरे पास कहने के लिए कि जो भी मौतें हुई हैं वो हमारे सेवादारों की, हमारे फॉलोअर्स की, हमारे अनुयायियों की, हमारे परिवार के बच्चों की हुई है मौत। आज उनके घर में अंधेरा छा गया। आज जो अस्पताल में इलाज करा रहे वो हमारे लोग हैं, अपने दिल के टुकड़े हैं। हम लोगों की सबसे पहली कल से आज तक यही व्यवस्था थी कि किसी को दवा का भाव ना रहे, ब्लड का भाव ना रहे, पैसों का भाव ना रहे, गाड़ी का भाव ना रहे, भोजन का भाव ना रहे। ये पहली व्यवस्था थी, एम्बुलेंस पहुंचे। दूसरी प्राथमिकता थी कोई लाश लावारिश न रह जाए, जो जहां जिस घर की मिट्टी है वो वहां पहुंचे और अंतिम संस्कार उसका सम्मान के साथ उसके रीति रिवाज से हो। उसके बाद ये जो सब चल रहा है, जो लोग कुछ कह रहे हैं कि देर लगा दी, ये कर दी, नारायण साकार हरि का जीवन इतना सुचितापूर्ण रहा है कि कभी उन्होंने मोबाइल फोन नहीं रखा, कभी छोटा फोन नहीं रखा, कभी कोई social sites page, social media, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube channel, अखबार छपवाना, पत्रिका छपवाना, होर्डिंग लगवाना, कभी उनके जीवन में ऐसा नहीं रहा, उन्होंने नहीं किया। पैर छूने की बात की जा रही है, रज लेने की बात। नारायण साकार हरि कभी अपने पैर किसी से नहीं छुलवाते, चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, किसी जाति का, धर्म का, क्षेत्र का, भाषा का, संप्रदाय का कभी भेदभाव उनके यहां नहीं रहा। कभी कोई डोनेशन, चंदा, रसीद, उगाही, सोना चढ़ा दो, ये चढ़ा दो, वो चढ़ा दो, कभी कोई उनके जीवन में नहीं रहा है, रहेगा भी नहीं।
लेकिन डॉक्टर साहब, भगदड़ मची क्यों? सबसे बड़ा सवाल तो ये भी है, आपने देखा हर किसी का कलेजा फटा रह गया वो सीन देख के।
हम लोगों का सबसे ज्यादा जिनके सामने जो सेवादार थे, जो पानी पिलाते थे, जो वाहन व्यवस्था करते थे, जो पार्किंग की व्यवस्था करते थे, जो सड़क की व्यवस्था करते थे, जो पंडाल की व्यवस्था करते थे, जो भोजन की व्यवस्था करते थे, उनकी लाशें आ गईं उनके घरों में जो गए थे तैयारी के साथ। हमारे लिए जीवन का सबसे दुखद क्षण है, ये हम समझते हैं। लेकिन कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स थे, जब नारायण साकार हरि अपने ब्रह्मवाणी को कहकर उद्बोधन करके चले गए, तो वहां उस उनके जाने के बाद कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स जिन्होंने प्लान के तहत, षड्यंत्र के तहत, साजिश के तहत वहां पर भगदड़ मचाई और हमारे सेवादार उसको ताड़ नहीं पाए। वो भोले थे, वो भाले थे, वो सादगी में रहते थे, उन्होंने सच्चाई का जीवन किया है, उन्होंने साजिश वाला जीवन कभी जिया नहीं है, इसलिए उनके साथ ऐसी घटना हुई है।
सबसे ज्यादा सवाल ये उठ रहा है, इतने लोगों की मौत हो गई लेकिन बाबा कहाँ छुपे, कोई बयान जारी नहीं किया। वो तो बाबा के अपने लोग थे, कम से कम बयान तो जारी कर सकते थे। हमें दुख है।
नारायण साकार हरि सीधे वहां, उन्होंने आज तक कभी, आप तो वरिष्ठ पत्रकार हैं, कभी आपको इंटरव्यू का अवसर मिला? कभी किसी चैनल, कोई चैनल कह सकता है कि हमने नारायण साकार हरि जी का इंटरव्यू लिया है? कोई कह सकता है? वो कभी इसको नहीं पसंद करते। उन्होंने कभी नहीं जीवन में media, social sites, page, Facebook, Instagram, YouTube channel, कभी उसको महत्व नहीं दिया। मना करते हैं उसको। हम लोगों की बाध्यताएं होती हैं, हम लोग बैठते हैं जाके तो फोन नहीं सुनते हैं। ये चीजें हैं जीवन में।
डॉक्टर साहब परमिशन नहीं थी, कह रहे परमिशन भी थी तो अस्सी हजार लोगों की थी, लेकिन वहां पे ढाई लाख लोग आ गए। ना ही पुलिस प्रशासन को बताया गया कितने लोग आ रहे हैं।
देखिए देखिए बिल्कुल परमिशन थी, पूरी परमिशन थी। मैं सारे आपके साथ डॉक्यूमेंट हैं ये, ये देखिए, ये परमिशन एडीएम की परमिशन है, ये श्रीमान उप जिलाधिकारी महोदय सिकंदरा राव, ये इनकी परमिशन है नीचे। ये नक्शा है जो कहा जाता है जगह नहीं थी, मैं कल विजिट करूंगा। ये देखिए पंडाल, पंडाल ये है, ये लिखा national highway, national highway bypass, ये सारा व्यवस्थाएं, ये चीजें, प्रवास स्थल, ये सारे, ये चीजें नक्शे परमिशन में दी गई हैं, ये परमिशन दी गई। ये देखिए, ये मोहर लगी हुई है, ये है पूरी व्यवस्था के साथ, ये उत्तर प्रदेश सरकार की मोहर है। कार्यालय उप जिला मजिस्ट्रेट सिकंदरा राव, जनपद Hathras, ये है, ये डॉक्यूमेंट है। अब इतनी हापादाई मच गई वहां की व्यवस्थाएं मैं मानता हूं, और उस व्यवस्थाओं का खामियाजा हमने भुगता है, हमने अपने बच्चों को खोया है, हमने अपनी माताओं बहनों को जीवन भर के लिए खो दिया है, नहीं मिल पाएंगे हमें वो। हमने अपने हाथों से अपनों की लाशों को देखा है। ये दर्द हमारे जीवन में रहेगा। लेकिन अनुमति की बात कहना, ये कमेटी है पूरी, उसके बाद कहना, ये चीजें कहना, ये कार्य रूप जिला मजिस्ट्रेट कुरावली मैनपुरी, वो कार्यक्रम तो छोड़िए, प्रवास करते वहां की भी परमिशन होती है, प्रवास कितने समय करेंगे वहां की भी परमिशन होती है, वो भी दी गई है।
आरोप तो ये भी ल-,
मेडिकल रेस्ट पे रहने वाले, देखिए उनकी उम्र देखिए, 72 इयर्स, एक किडनी नहीं है, ब्लड शुगर है, ब्लड प्रेशर है, लेकिन मानवता के लिए, मानवता की भलाई के लिए, मानव मंगल सद्भावना समागम के लिए वो अपने जीवन को लगा रहे हैं।
हाँ। आप कह रहे किडनी नहीं है, जहाँ से शुरुआत की उन्होंने, अभी मैंने एक इंटरव्यू देखा उन्हीं के गांव का चश्मदीद था जो कह रहा था कि भाई आश्रम की शुरुआत गांव से हुई, जब गांव में आश्रम की शुरुआत हुई तो वहाँ पे बाबा का नंबर दो का धंधा चलता था, सोलह सोलह सत्रह साल की लड़कियाँ आती थी, उनसे मसाज कराई जाती थी। बाबा
ये आरोप ये आरोप ठीक उसी तरह हैं जिनके लिए कहा गया था कि घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। गांव के लोग, पड़ोस के लोग खुश नहीं होते हैं, किसी से नहीं खुश होते हैं, कभी खुश नहीं होते हैं, वो कभी खुश नहीं हो सकते। बढ़ती भीड़, बढ़ती लोकप्रियता, बढ़ता प्यार, बढ़ता सम्मान, लोगों के प्रति आदर, अपनी धर्म पत्नी के साथ रहते हैं हर समय, हर समय धर्म पत्नी के साथ रहते हैं। सब बेटियां बहन बेटियों की तरह उनके साथ रहती हैं, जो जाती हैं आती हैं। महिलाओं को अलग बिठाला जाता है, ये दुनिया में आपको कहीं नहीं मिलेगा, सब मिक्स बिठा ले जाते हैं। आप पंडाल देखिएगा, महिलाएं, बेटियां, बहनें एक तरफ और उनकी सेवादार भी महिलाएं, बहनें, बेटियां हैं। पुरुष सेवादार अलग, पुरुष संगत अलग, पूरी तरह से व्यवस्थाओं के साथ दिया जाता है। वर्दीधारी बनाए जाते हैं, I card दिए जाते हैं, सभी खोया पाया की व्यवस्था की जाती है। सारे आरोप गलत हैं, पूरी तरह से निराधार हैं। साजिश है सनातन धर्म को बदनाम करने की, ठीक उसी तरह से साजिश है जैसे चुनाव में सनातन धर्म को बदनाम किया गया। आज भी परसों बोल रहे थे जब सदन में, कल ही बोल रहे थे, परसों राहुल गांधी ने बोला कि हिंदू हिंसक होता है, ये सनातन धर्म को बदनाम करने की साजिश है। कल मैं मोदी जी का धन्यवाद करता हूं, उन्होंने राष्ट्रपति जी महोदय का अभिभाषण के दौरान बोला और Hathras की घटना पर दुख व्यक्त किया, संवेदनाएं व्यक्त की और माननीय उत्तर प्रदेश के सरकार के मुख्यमंत्री योगी जी का हार्दिक धन्यवाद करता हूं। उन्होंने 2 लाख रुपए मृतकों के लिए, इंजर्ड के लिए 50,000 और एसआईटी की जांच, उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा जांच, अपने गृह सचिव को भेजा, डीजीपी को भेजा, घटना स्थल पर पूरी व्यवस्थाएं रखवाई। आज खुद भी आए, हम उनका दिल की गहराइयों से धन्यवाद करते हैं कि ऐसा मुख्यमंत्री होना चाहिए। राजनेताओं की बात आपने कही, अखिलेश जी के आने की बात, देखिए पंडाल खुला होता है, नारायण साकार हरि कभी इन्विटेशन नहीं भेजते किसी को, कभी मैसेज नहीं करते, कभी फोन नहीं करते, उनके पास फोन होता ही नहीं है। पंडाल चल रहा है, कोई आ रहा है, उसका स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है, अतिथि है, उसका सम्मान किया जाएगा, उसका आदर किया जाएगा, ये निश्चित है।
डॉक्टर साहब, सवाल तो ये भी उठ रहा है कि एक नारायण साकार हरि जो पहले ये पुलिस में नौकरी करता था, उसके बाद यौन शोषण, हाँ, उसके बाद जेल में गए, आरोपी, हाँ हाँ, फिर बाबा बन गए, नाम बदला।
करते थे, नहीं गए, बिल्कुल झूठे आरोप, बिल्कुल झूठे आरोप, षड्यंत्र कहते नहीं, उन्होंने नहीं बदला, वो उनका जन्म हुआ, मैं ये नहीं कह रहा कहीं से अवतरित हुए हैं, उनका इस ईसा मसीह जी का जन्म हुआ ना, गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ ना, मोहम्मद साहब जी का जन्म हुआ ना, उनकी माँ थी, पिता थे, सबके थे, ऐसे नारायण हरि साकार हरि के भी माता पिता थे। जन्म लिया, गांव है, मकान है, वहां हुआ। उसके बाद पुलिस में नौकरी की, बीआरएस आ रही है, पेंशन आ रही है। और बताऊं आपको, अपनी पेंशन से ही भोजन करते हैं वो, किसी का कहीं भोजन भी नहीं करते, कुछ भी ग्रहण भी नहीं करते, अपने उससे ग्रहण करते हैं, लेते हैं। और इसीलिए उन्हें कोई चंदा नहीं, कोई चढ़ावा नहीं, कोई दान पात्र नहीं, कोई सोना चढ़वा रहा है। मुझे कहते अच्छा नहीं लग रहा किसी की आलोचना करने का आज समय नहीं हमारे पास, लेकिन ना उन्हें सोना चढ़वाना है, ना चांदी चढ़वाना है, ना कुछ चंदा लेना है, कुछ नहीं करना। उन्होंने अपना सदैव शुचिता के साथ जीवन जिया।
आप नहीं चाहते जो 121 मौतें हुई है कि जिसका जो कोई जिम्मेदार है उनको सजा मिलनी चाहिए?
अरे दंड मिलना चाहिए, एंटी सोशल एलिमेंट जिन्होंने ऐसी भगदड़ की है उनको दंड मिले, कठोर दंड मिले। वो हमारे हैं मरने वाले, वो लोग हमारे थे, हमारी गोद में खेले हुए बच्चे नहीं रहे।
पर जिम्मेदारी कौन लेगा? डॉक्टर साहब आयोजक लेंगे, पुलिस विभाग लेगा या बाबा लेंगे?
पुलिस विभाग ने जिम्मेदारी ली है, पुलिस विभाग ने जिम्मेदारी ली है, उत्तर प्रदेश सरकार जिम्मेदार सरकार है और हमें उन पर भरोसा है और दूध का दूध पानी का पानी पूरी तरह से होगा।
बाबा कब सामने आएंगे, कहाँ छिपे?
naryansakarhari का संदेश आया है, लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था है, कानून की व्यवस्थाएं हैं, कहीं छिपे नहीं, वो कभी नहीं जीवन में छिपे, वो सदैव सार्वजनिक रूप से रहे, कभी उन्होंने कुछ ऐसा नहीं किया जो सार्वजनिक रूप, कभी उनके बैंक बैलेंस का भी जांच करके दिखवा लीजिएगा, करेंगी जांच एजेंसियां, कुछ भी नहीं मिलेगा, पेंशन आती हुई मिलेगी और खर्च होती हुई मिलेगी। वो यूट्यूब चैनल से तक लाखों करोड़ कमा रहे हैं आजकल। एक हमारी सीमा हैदर पाकिस्तान से आई, लाखों कमा रही, क्यों नहीं उन्होंने चलाया? वो तो एक साल में चला लिया, क्योंकि naryansakarhari का जीवन ऐसा नहीं है। उन्होंने शुचिता का जीवन किया, सत्यता का जीवन किया, मानव मंगल मिलन सद्भावना समागम की कामना की है, सभी जाति धर्म क्षेत्र भाषा संप्रदाय के लोगों को गले लगाया है, पैर नहीं छुलवाए हैं, गले लगाया है, उन्हें सदमार्ग सिखाया है, उन्हें सत्य का मार्ग सिखाया है, उन्हें सत्य के सिद्धांत सिखाए।
आप कह रहे चाहते तो वो यूट्यूब चैनल बना लेते। आज एक खबर आई, मैंने देखी, वहाँ पे एक पत्रकार गए हुए थे, बड़े वरिष्ठ पत्रकार हैं, उन्होंने ट्विटर पर वीडियो डाला, उन्होंने कहा कि जो बाबा के सत्संग में लोग आते थे उन्होंने बताया यहाँ पे किसी को वीडियो नहीं बनाने दी जाती थी, अगर कोई वीडियो बनाता था फोन छीन लिया जाता था।
नहीं, कोई फोन नहीं छीना जाता था, लेकिन कहा जाता था क्योंकि कोई लोग वीडियो बनाएंगे, फिर चैनल चलाएंगे, फिर पैसा कमाएंगे, फिर कुछ लिखेंगे, इसीलिए जब खुद नहीं उनका कोई चैनल, आपने कभी उनको किसी न्यूज़ चैनल पे बैठते देखा है? कभी कोई संदेश देते देखा है? कभी कोई इंटरव्यू देते देखा है? कभी नहीं किया है उन्होंने। उन्होंने अपना जीवन बहुत साधारण, बहुत जिस साधारण परिवार से आए, उन्होंने सत्यता के मार्ग पर मानवता मंगल की कामना के लिए आसमान छू लिया। मैं मानता हूं भीड़ हो गई, लेकिन उस भीड़ का कारण था कि जो चुनाव से पहले आचार संहिता लगी थी, उसके बाद सत्य का साथ नहीं हुआ। लोगों की इच्छाएं थी, भावनाएं थी, दर्शन की, ब्रह्मवाणी सुनने की भावना थी।
जगह तो छोटी पड़ गई होगी, मैं मानता हूं, लेकिन रास्ते पूरे बनाए गए, नक्शा आपने देखा, व्यवस्थाएं पर्याप्त की गई, सभी व्यवस्थाएं आयोजकों द्वारा सही की गई, लेकिन एंटी सोशल एलिमेंट्स भी कामयाब हो गए। उन्होंने हमारे घरों के बेटियों, बहनों, माताओं को आज स्वर्ग सिधार दिया। बड़ा दुख।
आखिरी सवाल डॉक्टर साहब, ये कहा जा रहा है कि बाबा को बचाया क्यों जा रहा है और बाबा का जो योगी जी का बुल्डोजर है वो बाबा के घर पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा?
देखिए क्या किया है उन्होंने, वो वहां से जा चुके थे, परमिशन मैंने आपको दिखा दी, नक्शा मैंने दिखा दिया, पैरों को छुलाते नहीं, चंदा दान पात्र लेते नहीं, चढ़ावा लेते नहीं। उनके सामने एक और बात दावा के साथ कह सकता हूं, उनकी उपस्थिति में कभी कोई घटना घटित हो ही नहीं सकती, लेकिन अनुपस्थिति भी होना पड़ता है, जाना भी पड़ता है। तीन घंटे का समय था, वो आए साढ़े बारह बजे और एक बजे के बाद चले गए। समय निश्चित दिया होता है, घड़ी रखते हैं, घड़ी देख कर कराते हैं सत्संग और उसके बाद समापन कर देते हैं और चले जाते हैं।